Hey lovely people, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूं। और सबसे पहले मेरे सभी उत्तराखंडी भाई बहनों को Uttarakhand Sthapna Diwas की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज ही के दिन यानी कि नाइन्थ नवंबर दो हज़ार को उत्तराखंड स्टेट की स्थापना हुई थी। और देखिए चौबीस साल ऐसे ही निकल गए, पता भी नहीं चला। और बहुत प्राउड फील होता है कि हमारे देहरादून को उत्तराखंड की राजधानी चुना गया। तो देखते देखते चौबीस साल निकल गए और आज उत्तराखंड स्थापना दिवस है। तो आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। और क्लेमेंट टाउन में आज उत्तराखंड स्थापना दिवस का मेला लगा हुआ है जिसका नाम है गढ़ कौथिग। तो आज मैं आपको अपने साथ वहीं लेकर चलूंगी, क्योंकि जो गीतांजलि जुम्बा ग्रुप है ना, जिससे मैंने आपको पहले भी मिलाया था, वो लोग वहां पे परफॉर्म करने वाले हैं। तो उनके परफॉर्मेंस को भी कवर करूंगी और जो वहां पे जो भी समारोह होगा वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो बने रहिएगा मेरे साथ। और होपफुली आज मेरी मेड वापस आएगी। आज उसने उसने भी वापस आना था, क्योंकि तीन दिन से एक तो तबीयत खराब थी, ऊपर से काम करना पड़ रहा था, तो काफी मतलब प्रॉब्लम हो रही थी। तो होपफुली आज मेड भी आ जाएगी। तो आज शाम को मैं आपको आ, मेले में लेकर चलूंगी, तो बने रहिएगा मेरे साथ, कहीं जाइएगा नहीं। और देखो आज चंचल तीन दिन बाद आई है छठ पूजा करके और मेरे लिए प्रसाद भी लाई है। मैं भी गई थी पता है छठ पूजा में, जो वहां पे होता है ना गुच्चू पानी में, वहां गई थी।
अच्छा। हाँ हाँ, मैंने यहाँ पे किया मठ, हाँ हाँ वहाँ पे किया।
आपने कहाँ पे किया? ये जो बगल में काली मंदिर के पास है, वहां भी गई थी मैं, वहां भी गई थी मैं रात को।
अच्छा, बहुत अच्छा रहा छठ पूजा।
हाँ काफी अच्छा। यहाँ पे तो बहुत अच्छे से सजाया हुआ था। जो गुच्चू गुच्चू पानी में बहुत भीड़ थी।
हाँ, काली मंदिर के पास भी बहुत अच्छा।
हाँ यहाँ वाले यहाँ का अच्छा था।
अच्छा, काली मंदिर के पास भी बहुत भीड़ थी। अच्छा रहा छठ पूजा।
हाँ हाँ मैं दोनों जगह गई थी। चलो अच्छा रहा, सब कुछ अच्छा रहा।
ठीक है। ओके। जी
कोई आया था घर से कि अपने आप में ही, मतलब अपनी फैमिली के साथ ही यहाँ पे कोई है?
फैमिली के साथ ही गए।
चलो ठीक है, चलो करो। तो आज तीन दिन बाद आई है चंचल, तीन दिन तक मेरा बाजा बजा हुआ था। <laughs> सो गाइज आज मैंने और पीहू ने दोनों ने ब्रंच किया है। हमने ब्रेकफास्ट नहीं किया, सीधा ब्रंच किया है। और ब्रंच करने के बाद अब मैं जा रही हूँ वो पेंटिंग लेने जो मैंने फ्रेमिंग के लिए दी थी। एक्चुअली मैं भूल ही गई थी उसको, मुझे परसों ही लेना था, लेकिन मुझे ध्यान नहीं रहा था। पीहू आ गई थी तो उस चक्कर में मुझे बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहा। तो अभी मैं उसे लेने जा रही हूँ, उसके बाद वापस आकर फिर मैं आपको मेले लेकर चलूंगी। तो पीहू खाना खा चुकी है, वो घर में ही है। तो मैं बस निकल रही हूँ, थोड़ी देर में मैं वापस आ जाऊंगी, I think fifteen या ट्वेंटी मिनट्स में। पीहू ओके पीहू बाय, आती हूँ मैं थोड़ी देर में। हाँ दरवाजा लगा लो। तो मैं यहाँ आ गई हूँ फोटो फ्रेम की दुकान में, और शायद भैया ने बना दिया है। देखो कितनी बड़ी शिव की पेंटिंग है।
दिखाना भैया एक बार। तो ये है फाइनल लुक। ठीक है, thank you भैया। तो देखिए फ्रेम होने के बाद ये पेंटिंग ऐसी दिख रही है। तो ये फोटो फ्रेम का काम तो हो गया। एक्चुअली ये दो दिन पहले ही तैयार हो गया था, लेकिन पीयू के साथ इतना बिजी हो गई कि याद ही नहीं रहा इसका, तो आज आकर लिया है। तो चलिए चलते हैं अब घर वापस, उसके बाद मुझे आपको मेले भी लेकर चलना है, तो बने रहिएगा मेरे साथ। I am home. खोलो ना दरवाजा बाबू। ओके चल। और इस पेंटिंग को मैं लगाने वाली हूँ यहाँ। तो कैसी लग रही है ये पेंटिंग बताइएगा जरूर। तो लग रही है ना खूबसूरत ये पेंटिंग, बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ पे यहाँ पे जो पेंटिंग लगी हुई थी ना वो मैंने यहाँ लगा दी है। तो देखिए मैं बिल्कुल तैयार हूँ Uttarakhand Sthapna Diwas के फंक्शन में जाने के लिए, और आप लोगों को भी साथ लेकर चलती हूँ। और हाँ, जहाँ पे ये फंक्शन हो रहा है वो थोड़ा सा नैरो लेन है, तो पार्किंग की शायद प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए मैं अपनी गाड़ी नहीं ले जा रही हूँ। मैंने कैब बुक किया है, कैब में जाऊँगी। तो चलिए बने रहिएगा मेरे साथ, वहाँ पहुँच कर आपसे मिलती हूँ, या फिर रास्ते में अगर पॉसिबल हुआ तो आप लोगों से ज़रूर जो भी हो सका शेयर करूँगी। बने रहिए मेरे साथ। तो कैब आ चुकी है, तो कैब में बैठकर फिर आपसे मिलती हूँ। और आज काफ़ी क्लाउडी है। अच्छा, ये जिस कैब से मैं आई ना, इसकी कहानी अलग थी। मैं जब नीचे उतरी अपने घर से तो देखा ये कैब ऑलरेडी वहाँ था, लेकिन इसके साथ में एक लड़की बैठी हुई थी, तो मुझे लगा शायद ये मेरा कैब नहीं है, लेकिन जब मैंने नंबर चेक किया तो वही था। तो इनकी अलग ही लव स्टोरी चल रही थी, अपनी गर्लफ्रेंड को बिठा कर लाया हुआ था कैब में, तो रास्ते भर उससे बातें होती ही चल रही थी। मुझे पहले लगा कि मैं उससे बोलूँ, फिर मैंने छोड़ा छोड़ दो, यंगस्टर्स हैं क्या कर सकते हैं। तो ये मैं पहुंच गई हूँ गढ़ कौथिग ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। ये उत्तराखंड के स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जा रहा है। और ये बिल्कुल ये जो पीपलेश्वर महादेव मंदिर है ना, इसी के बगल में जो ग्राउंड है वही हो रहा है। तो यहाँ कल्चरल इवेंट भी होगा। अच्छा, तो ये लोग आज परफॉर्म करने वाले हैं क्या? डांस कर रहे हो क्या? कुमाऊनी? ओके ओके, कहाँ से आए आप लोग? Okay okay good. ये देखिए सारी कितनी अच्छी कुमाऊनी ड्रेस में तैयार हुई हुई हैं, बहुत प्यारी लग रही हैं। तो ये मिल गई मुझे गीता। गीता हेलो बोल दो सबको, सारी टीम हेलो बोल दो। तो आज इनका परफॉर्मेंस होने वाला है। मैंने कुछ दिन पहले इनकी प्रैक्टिस दिखाई थी, आज इनका फाइनल परफॉर्मेंस है यहाँ गढ़ कौथिग में। सब तैयार हो रहे हैं, ये ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम यशवंती थपलियाल।
ओके ओके, तो ये ऑर्गेनाइजर हैं यहाँ की। Thank you so much.
Okay, thank you.
और ये देखिए कितनी प्यारी लग रही हैं ये सब। <laughs> तो आज इनका परफॉर्मेंस भी आपको दिखाऊंगी स्टेज में। सब अपना नाम बता दो।
मेरा नाम प्रीति खत्री। लक्ष्मी गुसाई। वो तो मैंने कर दिया जुड़ा, तो एक टाइट और चाहिए। विद्या छेत्री।
अंजू दयालु।
रीना गिंडियाल।
ये तो गीता को तो आप जानते ही हैं,
रेखा छेत्री। कांति भंडारी।
वो तैयार हो रही है, उनसे बाद में मिलाऊंगी। ये, ये सबसे ज्यादा देर लगा रही है, कह रहे हैं तैयार होने में, सोलह साल की जो थी।
तो छोटे बच्चे तो लगाते टाइम ना।
हाँ ये तो है, ये बात तो है। बहुत प्यारे लग रहे हो सब। तो ये सब आज प्रोग्राम यहाँ पे प्रेजेंट करने वाली हैं। उत्तराखंड का सारा कल्चर आज आपको यहाँ देखने को मिलेगा एक साथ। बहुत प्यारे लग रहे हो आप लोग सब। ये रही गीता, और ये गीता मुझे किसी से मिलाने ले जा रही है, कोई एन जी ओ है जो बच्चों के लिए काम करते हैं, उनसे मिलाने के लिए ले जा रही है। और ये खाने के स्टॉल्स देखिए नीचे लगे हैं, जायंट व्हील भी है बच्चों के लिए। ये है अंतर्मन परिवार सोसाइटी। ओके, अपने आप को इंट्रोड्यूस करा दीजिए।
ये है एनजीओ चलाती है सब। आ जाओ आओ ना दीदी।
ओके, ये एन जी ओ है जो बच्चों के लिए काम करते हैं, तो ये खुद ही अपने आप अपने बारे में बताएंगे, अपनी संस्था के बारे में बताएंगे।
अभी स्टॉल भी लगाए इन्होंने, उन्हीं के लिए कलेक्ट करने के लिए।
ओके, आप बताइए कहाँ कहाँ से का, काम करते हैं, क्या है?
ये हमारा अंतर्मन एन जी ओ है, जिसमें हम लेबर क्लास के बच्चों को पढ़ाते हैं, जिनको सब कुछ फ्री में दिया जाता है, कॉपी, किताबें, ड्रेस, कपड़े, जूते, सब कुछ।
ओके
जो बच्चे नहा के नहीं आते उन्हें नहलाया भी जाता है और हम इनको क्या कहते हैं, एक टाइम का खाना भी देते हैं।
ओके, अच्छा, okay
हमने इनके लिए योगा क्लासेस भी शुरू करी है
okay, that's nice. Okay, yoga classes भी चलाते हैं। और ये है देहरादून में है आपका कि कहीं और भी है?
टर्नर रोड में।
ओके, तो ये है अंतर्मन परिवार सोसाइटी, ये बच्चों के लिए काम करते हैं। ये देखिए, और अभी यहाँ पे इन्होंने अपना स्टॉल भी लगाया हुआ है।
ये सी तेरह में
ये है सी तेरह टर्नर रोड, क्लेमेंट टाउन। अभी क्या बना रहे हो आप लोग ये?
हम दाल के पकौड़े।
अच्छा, ये दाल के पकौड़े बना रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पे इनका स्टॉल भी लगाया है। क्या नाम है आपका?
वंदना काला।
वंदना काला। तो आप कब से काम कर रहे हैं सोसाइटी के, सॉरी इस एन जी ओ के साथ?
मुझे यहाँ मुझे यहाँ ढाई साल हो गया।
ढाई साल हो गए। अच्छा लगता है बच्चों के लिए काम करके?
बहुत बढ़िया मैम,
हाँ, एक अलग वो मिलता मिलती होगी ना खुशी।
बहुत सुकून मिलता है, खुशी अंदर से कि हम खुद कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, ओके,
और हमारे जो ऑनर है वो बहुत बढ़िया, उन्होंने जो हमें जोड़ा है हमें बहुत अच्छा लगता
हाँ हाँ हाँ। तो ये तो आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हो। मतलब जो जरूरतमंद बच्चे हैं उन लोगों को पढ़ाना, इससे बड़ी बात तो कोई हो ही नहीं सकती है। पढ़ाना, उनकी केयर करना, है ना।
है। बच्चों को नहलाया है, शैम्पू से कपड़े दिए हैं, बहुत अच्छा काम।
हाँ हाँ हाँ, ओके ओके, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और आज इनका यहाँ पे स्टॉल भी लगा है, तो ये लोग उत्तराखंडी यहाँ पे स्नैक्स बना रहे हैं। ये अचार भी आप लोगों ने खुद ही बनाए हैं? ओके, अचार भी इन लोगों ने ही बनाया है। प्लस ये देखिए, ये एक चटनी है, गढ़वाली चटनी, और ये रोटने, ये तो बहुत ही पॉपुलर है उत्तराखंड का, ये भी इन्होंने खुद ही बनाया है। और उधर दाल के पकौड़े वो तल रही हैं, दाल के पकौड़े बना रही हैं। बहुत अच्छा काम कर रहे हो आप लोग।
आपको आपका भी आपको भी सादर आमंत्रित है हमारे एन जी ओ में।
और पक्का आऊंगी मैं, पक्का पक्का। ये देखिए यहाँ पे पहाड़ का स्वाद मंडुए के साथ, मंडुए की चाय।
अच्छा, मंडुए की चाय भी होती है, पियोगे भैया? ये मंडुए की चाय पिलाओ जरा, मैंने आज तक नहीं पी मंडुए की चाय। मतलब नहीं मंडुए का बाकी सब मैंने ये बर्गर तो नहीं खाया, ये मोमो ये सब खा रहा है, लेकिन मंडुए की चाय मैंने आज तक नहीं पी। ये देखिए मंडुए का मोमो, मतलब हेल्दी मोमो। रागी हुआ ना मंडुआ तो एक तरह से है ना? हाँ रागी हुआ ना।
कोटा जमोरा खाएंगे, उत्तराखंड राज्य बनाएंगे।
ओके,
उत्तराखंड राज्य तो बना दिया, लेकिन अब हमारा मेन
मेन हाँ वो सारा मतलब खत्म होता जा रहा है। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मिलेट तो सबसे अच्छा आटा है, मतलब हेल्दी। लेकिन मैंने इसकी चाय कभी नहीं पी, पिलाइए मुझे,
आप इसकी चाय पियेंगे। आप सब रतड़ी जी हैं, आठ साल जो है विदेश में रह गए हैं।
पिलाइए पिलाइए। ओके, बहुत बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
और अब यहाँ मंडुए का प्रमोट करने में पीढ़ी पर फोकस है मैडम, किस तरह
हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पिलाइए मुझे मंडुए की चाय। ये है क्या? ये बन रही है क्या? ये बन रही है मंडुए की चाय, पी कर जाऊंगी आज। और ये मंडुए की चाउमीन, <laughs> सब कुछ मंडुए का बन रहा है। ये मंडुए का यहाँ पे मोमो, ये देखिए मंडुआ मतलब मिलेट, रागी जिसे कहते हैं ना हम लोग। और ये ये जो बिस्किट्स बनाए ये भी मंडुए, ये भी सारे रागी के बिस्किट्स हैं। ये भी रस्क, पिज्जा, बर्गर सब ये मंडुए से ही बना रहे हैं। Very nice. और है कहाँ भैया आपका? हाँ मियाँ वाले में। ओके, ये है इनका मंडुआ किंग, मियाँ वाला। Thank you भैया। अरे वाह, बहुत ही बढ़िया। मैंने सोचा भी नहीं था कि रागी की चाय भी बन सकती है। बहुत ही अमेजिंग है और लग भी नहीं रहा है कि रागी की चाय होगी, नॉर्मल चाय की तरह ही टेस्ट कर रहा है और बहुत ही अमेजिंग है। घर पर जाके ट्राई करूंगी इसकी रेसिपी। तो फिलहाल वहाँ पे कल्चरल इवेंट शुरू हो चुका है, तो आपको वहाँ लेकर चलती हूँ। किसी को बोला है मैंने अपनी सीट रोकने के लिए।
ये जो परफॉर्मेंस है ये गढ़ कुमाऊं की देवी माता के लिए लोग कर रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद रेणु रौतेला जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और आप थोड़ा सा देर वेट करें और थोड़ा सा देर बैठो।
गीता के ग्रुप में इनकी वाइफ भी परफॉर्म करने वाली है। क्या नाम है आपका? तो इनकी वाइफ भी परफॉर्म करने वाली है।
अगली प्रस्तुति के लिए मंच पर आमंत्रित करूंगी अंश जीना। अंश जीना अंश जीना की एक प्रस्तुति जी, नजर न लागे तो टीका लगा काला काला।
अब गीता के ग्रुप का परफॉर्मेंस होगा इसके बाद। ये आया गीता का ग्रुप। तो गीता के ग्रुप का परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा रहा। Well done girls, very good.
बहुत सुंदर प्रस्तुति पिपलेश्वर मंदिर समिति की ओर से ये बहुत बहुत।
तो यहाँ पे काफी सारे स्टॉल्स भी लगे हैं, मोस्टली उत्तराखंड के जो प्रोडक्ट्स हैं उसके लगे हैं। ये देखिए, ये बुरांस के फूल का स्क्वॉश है। बुरांस एक फ्लावर होता है जो पहाड़ों में मिलता है, ये इसका स्क्वॉश है। और ये सारे ग्रेन्स हैं जो अनाज जो उत्तराखंड में मिलते हैं, ये सारा उनका है।
उत्तराखंड की दाल,
हम्म, उत्तराखंड की दाल <laughs> बिल्कुल सबसे बढ़िया होता है, उससे बढ़िया कोई है ही नहीं।
हमारे खेती बाड़ी की, खेती बाड़ी छोड़ दिया लोग ने।
सही में कहा, सही।
फर्क है इसमें, है? इसमें ही फर्क है, इसमें फर्क है।
हाँ, क्या फर्क है?
इसमें दूसरा वाला होता है ना जो, एक कलर वाला, हाँ वो ज्यादा अच्छा ही है।
हाँ हाँ, वो ज्यादा अच्छा होता है जो हस्क वाला होता है, वो ज्यादा अच्छा होता है।
नहीं वो बेकार होता
जो पॉलिश वाला होता है वो बेकार होता है, जो बिना पॉलिश किया होता है ज्यादा अच्छा होता है। सही कहा आपने।
ये माउथ फ्रेशनर का है। ये उत्तराखंड की टोपी, वो बैठे हैं पूरा उत्तराखंड का। ये देखिए, ये जैकेट पहनते हैं बहुत उत्तराखंड में हमारे ना, इस तरह का जैकेट पहनते हैं। स्तुति एंटरप्राइजेस, उत्तराखंड की टोपी, ये है उत्तराखंड की टोपी। पहन के देख सकती हूँ? हम्म।
उत्तराखंड के ट्रेडिशनल है।
अब मैं उत्तराखंड की ट्रेडिशनल टोपी पहनने वाली हूँ जो धामी जी पहनते हैं। पहना ये है, ये देखिए कैसी लग रही है, अच्छी है ना? <laughs> बढ़िया, परफेक्ट। कलर भी बहुत प्यारा है, अच्छा है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you. यहाँ पे भी आपको सारे ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, स्पाइसेस के, और जो उत्तराखंड के अनाज होता है ना उसका। ये भी पहाड़ी टोपी, पहाड़ी शॉल। हेलो, ये रही हमारी पहाड़ी टोपी जो धामी जी पहनते हैं। और नीचे पूरा खाने के स्टॉल्स हैं, बहुत प्यारे लग रहे हो।
Thank you.
और यहाँ पे आपको पूरा उत्तराखंड का खाना मिलेगा, चौसी भात, झंगोरा की खीर, हरी भुज्जी, कोदे की रोटी, गहत की रोटी। गहत एक्चुअली एक तरह का दाल होता है हमारे यहाँ पे जो सर्दियों में मिलता है। और ये देखिए रोटी बन रही है, कोदे की रोटी। और यहाँ गर्मा गर्म जलेबी बन रही है। और ये देखिए पूरा केन के बास्केट्स। यहाँ पे गरम सूट्स, शॉल्स वगैरह मिल रहे हैं। और यहाँ तो मैं आपको पहले भी लेकर आई थी, पूरा मिलेट का खाना मिलेगा आपको यहाँ पे। मिलेट का केक, मिलेट के कुकीज, मिलेट के बर्गर, मिलेट की चाय जो मुझे बहुत पसंद आई थी, मिलेट का चाउमीन, मिलेट के मोमो। भैया चाय बहुत बढ़िया थी, बहुत बढ़िया थी, बहुत बढ़िया। और ये वो एन जी ओ है जिनके पास मैं पहले आई थी। तो ये जो एन जी ओ है इनसे मैं दाल के पकौड़े पैक करवा रही हूँ घर के लिए। Thank you, thank you. तो मैंने पकौड़े ले लिए हैं, दाल के पकौड़े। यहाँ तंबोला का गेम चल रहा है, सब तंबोला खेलने बैठे हैं। ये देखिए इधर भी खाने का स्टॉल है। इधर सेल रोटी, हमारी सेल रोटी भी मिल रही है भाई यहाँ पे। पोटा कलेजी, सेल रोटी, चिकन चावल।
जी का भी थोड़ा मंच पर लाना को कष्ट।
और ये गीता और उसका ग्रुप जा रहा है चीफ गेस्ट से मोमेंटो लेने के लिए।
तो अब मैं वापस जा रही हूँ, मैंने ओला बुक कर लिया है। काफ़ी अच्छा था प्रोग्राम, बहुत ही अच्छा लगा और खासकर गीता के ग्रुप का परफॉर्मेंस तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे और काफ़ी अच्छे से ऑर्गेनाइज भी किया हुआ है। तो चलिए अब मैं आपसे कैब में बैठ के फिर मिलती हूँ। और ये जो है ये ग्राफिक एरा की बिल्डिंग है, ग्राफिक एरा यूनिवर्सिटी जो है उसकी बिल्डिंग है ये। तो ये जहाँ पे आज फंक्शन था वो ग्राफिक एरा के बिल्कुल बगल में था वो ग्राउंड। तो मैंने कैब ले ली है, थोड़ी देर में घर पहुंच जाऊंगी। बहुत ही बढ़िया फंक्शन था, बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज किया हुआ था और प्रोग्राम्स बहुत अच्छे हुए, खासकर गीता ध्यानी और उसके ग्रुप ने बहुत ही बढ़िया परफॉर्म किया। तो बाकी डिटेल्स आपको घर पहुंच के दूंगी, बने रहिएगा मेरे साथ। तो मैं घर वापस पहुंच चुकी हूँ और अभी नीचे हूँ, घर पहुंच के फिर आपको पूरी डिटेल्स बताती हूँ। सो फाइनली Uttarakhand Sthapna Diwas का फंक्शन अटेंड करके मैं घर वापस आ चुकी हूँ। बहुत ही बढ़िया फंक्शन था, बहुत ही बढ़िया मेला था, कल्चरल प्रोग्राम तो अच्छा था ही, साथ ही में जितने स्टॉल्स वहां पे लगे थे ना, चाहे वो किसी प्रोडक्ट के हों चाहे वो किसी फूड स्टॉल्स हों, सब एक से बढ़कर एक थे। बहुत ही बढ़िया बढ़िया प्रोडक्ट्स थे सारे, वहां पे ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स भी मिल रहे थे, उत्तराखंड के जो पहनावा होता है ना, जो ड्रेसेस थे वो भी वहां पे मिल रहे थे और खाने के लिए भी बहुत ही बढ़िया बढ़िया चीजें थी। खासकर वो रागी वाला स्टॉल तो मुझे बहुत ही पसंद आया। तो ये जो मेला है ये तीन दिन का है, आठ तारीख को था, आज है और कल भी होगा। कल वहां पे जो हमारे सी एम है पुष्कर धामी जी, वो चीफ गेस्ट होंगे। कल मैं नहीं जा पाऊंगी इसलिए मैं आज गई थी और आज गीता और उसके ग्रुप का परफॉर्मेंस था इसलिए भी गई थी। तो गीता और उसके ग्रुप ने तो बहुत ही बढ़िया परफॉर्म किया और बाकी जो आर्टिस्ट थे उन्होंने भी बहुत बढ़िया परफॉर्म किया। तो बहुत मजा आया आज के इस मेले को देखने में, बहुत एंजॉय किया मैंने। तो उम्मीद करती हूँ आप भी एंजॉय करेंगे इस व्लॉग को देखकर। तो आज का ये व्लॉग मैं यहीं एंड करना चाहूंगी। उम्मीद करती हूँ आज का ये व्लॉग आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा और जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज सब्सक्राइब करके जाइए। तो एक बार फिर मेरे सारे उत्तराखंडी भाई बहनों को Uttarakhand Sthapna Diwas की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। और चलिए मिलते हैं कल के व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take good care of yourself.